नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और आप देख रहे हो indian app developer. तो दोस्तों आज इस वीडियो में बात करेंगे कि आप कैसे android app development सीख सकते हो, कैसे आप android app developer बन सकते हो। ओके, तो लास्ट तक वीडियो जरूर से देखिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जब हम कुछ नई चीज़ सीखने को सोचते हैं तो हमारे मन में बहुत सारे डाउट्स होते हैं कि यार इसमें को मैं सीख पाऊंगा कि नहीं, ये मेरे लाइन की फील्ड है कि नहीं, या फिर इसमें कितनी earning अपॉर्चुनिटी है, कितना टाइम लगेगा यार इसको सीखने में। बहुत सारे डाउट्स रहते हैं, बहुत सारे डाउट्स रहते हैं। और सेम यही डाउट शायद आपके मन में भी होगा कि यार android development कैसे सीखेंगे, कैसे बनेंगे, मतलब एक्स वाई जेड बहुत सारे डाउट्स रहते हैं। तो यार सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। तो सबसे पहली बात तो यह है कि क्या आप android development सीख सकते हो, मतलब क्या प्री स्किल होनी चाहिए आपके पास, क्या आपको इंग्लिश में मैथ में ज़्यादा आना चाहिए, तेज़ होने चाहिए, या फिर कोई आपको डिग्री होनी चाहिए, पहले आपको ये डिग्री कंप्लीट करनी है उसके बाद ही आप ये कर सकते हो। इस तरीके के बहुत सारे डाउट्स रहते हैं। तो मैं आपको इसका, इसका एक स्ट्रेट आंसर देता हूँ कि यार भाई आपके पास कोई भी बैकग्राउंड डिग्री नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये android development एक नई फील्ड है, अलग फील्ड है, इसका आपके स्कूल से कॉलेज से कुछ भी लेना देना नहीं है, कौन सा सिलेबस लिए हो, कौन सा ये लिए हो, उससे कुछ भी लेना देना नहीं है। तो वो सारी चीज़ें छोड़ दो, आपको android development सीखना है तो आप डायरेक्टली सीख सकते हो, ठीक है। इनफैक्ट एक पाँचवीं छठवीं क्लास का बच्चा भी डायरेक्टली सीख सकता है। ओके, तो ये आप अपने दिमाग में बैठा लेना कि कभी भी ऐसा मत सोचना कि यार मेरी इंग्लिश कमज़ोर है या फिर मैंने ये कॉमर्स लिया है, ये लिया है तो मैं सीख सकता हूँ कि नहीं सीख सकता हूँ, ऐसा कुछ भी मत लाना अपने दिमाग में। अगर बात करें इसमें earning अपॉर्चुनिटी की, स्कोप की, कितना स्कोप है, कितनी earning अपॉर्चुनिटी है, तो भाई इसमें बात आप बता देता हूँ कि देखिए आजकल android mobile हर कोई यूज करता है, हर कोई android mobile यूज कर रहा है। android mobile में यूज क्या करते हैं, एप्लीकेशन। एप्लीकेशन बनाता कौन है? आप और हमारे जैसे लोग ही बनाते हैं जो कि android development सीखते हैं, android developer बनते हैं, उसके बाद एप्लीकेशन बनाते हैं। आजकल हर बिजनेस online शिफ्ट हो रहा है, चाहे आप ई कॉमर्स बिजनेस देखो, चाहे कोई सर्विस का बिजनेस देखो, X Y Z business online shift हो रहा है, एप्लीकेशन बना रहे हैं। एप्लीकेशन जब बनने की डिमांड हो रही है तो उसको बनाएगा कौन? डेवलपर्स तो बनाएंगे, डेवलपर्स ही बनाएंगे। ओके, तो डेवलपर्स निकलेंगे कैसे? आप और हमारे जैसे लोग ही तो डेवलपर्स बन के निकलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहली चीज़ तो job अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा job क्रिएट होने वाली है, ओके, आने वाले कुछ सालों में। और उसके साथ ही यहाँ पर आप खुद की एप्लीकेशन बना के प्ले स्टोर पे डाल के भी earning कर सकते हो। आपको job ढूंढने तलाशने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी खुद की एप्लीकेशन बनाओ, खुद की एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे डालो, वहाँ से earning करो।
ठीक है। या फिर आप चाहो तो फ्रीलांसिंग कर सकते हो, आपको job करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली घर बैठे फ्रीलांसिंग करके आप एप्लीकेशन बना के दूसरों के लिए, क्लाइंट्स के लिए, वहाँ से आप earning कर सकते हो। बहुत सारी ऐसी साइट हैं जैसे कि फीवर हो गया, अपवर्क हो गया एंड फ्रीलांसर डॉट कॉम हो गया, ऐसी बहुत सारी साइट है जहाँ पर आप अपने आप को एज अ फ्रीलांसर रजिस्टर कर दो एंड वहाँ पर कुछ टाइम के बाद जब आपके रिव्यूज़, रेटिंग वगैरह थोड़ी अच्छी हो जाती है, देन वहाँ आपको इतने ज़्यादा प्रोजेक्ट मिलेंगे कि आप सच में खुद सोच भी नहीं सकते। अगर earning अपॉर्चुनिटी की बात करूँ तो अगर आपको android development अच्छे से आता है, एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है आपको, तो आप पचास हज़ार से एक लाख रुपए तक का महीना कमा सकते हो। ओके, लेकिन उसके लिए आपको पहले उस लेवल का बनना पड़ेगा, उतना टाइम देना पड़ेगा। तो अब ये डाउट आता है कि यार भाई online सीखें या फिर ऑफलाइन सीखें, तो इसका मेरा स्ट्रेट आंसर है कि यार भाई आपको सीखना है दोनों जगह पे कहीं पे भी सीखो, आप जहाँ पे कंफर्टेबल आपको लगता है कि यार आपको ऐसा लगता है कि यार online तो मुझे समझ में नहीं आता, मुझे ऑफलाइन ही सीखना है, ऑफलाइन अच्छे से समझ में आता है, तो आप ऑफलाइन सीखिए। क्योंकि जहाँ से भी आपको लगता है कि आप सीख जाओगे वहाँ से सीखो। ये तो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, सबका अलग अलग पर्सपेक्टिव रहता है, तो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। लेकिन मैं जो प्रेफर करता हूँ, मैं online लर्निंग को प्रेफर करता हूँ। क्यों? क्योंकि भाई आप ऑफलाइन तो सीख लिए, उसके बाद जब आप खुद रियल प्रोजेक्ट पे काम करोगे देन आपको बाद में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएगी, देन उसके लिए आप बहुत सारे ब्लॉग्स पढ़ोगे, वीडियोस देखोगे, ट्यूटोरियल देखोगे, इधर उधर, मतलब कुछ ना कुछ तो online खोजोगे ना आप। ओके, तो जब आप online लर्निंग करते हो तो शुरू से ही आपको इन सारी चीज़ों की आदत हो जाती है। ओके, आदत हो जाती है कैसे फाइंड करना है, कोई कैसे कोई भी एरर को सॉल्व करना है। जब online लर्निंग करते हो तो ये सारी चीज़ों की आदत हो जाती है आपको शुरू से ही। ओके, इसलिए मैं online लर्निंग को प्रेफर करता हूँ। online सीखने का एक और भी एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आप यूट्यूब पे देखो भरे पड़े हैं, मतलब दुनिया भर के भरे पड़े हैं वीडियोस, तो आप वहाँ से देख के सीख सकते हो। ओके, या फिर आप चाहो तो किसी भी पेड कोर्स में Enroll हो सकते हो। ठीक है, इनफैक्ट मैंने भी मेरे चैनल पे आपको एक फ्री कोर्स मिल जाएगा, Android development free course मिल जाएगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप वो फ्री कोर्स पहले से एक्सेस कीजिए एंड वहाँ से आप सीखना स्टार्ट कीजिए। उसके बाद अगर आपको लगता है इंटरेस्ट आता है, देन आप चाहो तो हमारे पेड कोर्स जो कि Android Master Course है उसमें Enroll कर सकते हो। ठीक है, उन दोनों की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अब बात कर लेते हैं भाई कि कितना टाइम लगेगा, कितना टाइम लगेगा आपको कोर्स करने में, सीखने में और उस लेवल तक पहुंचने में जहां से आप earning कर सको। ठीक है, तो देखिए इसका कोई फिक्स टाइम नहीं है, कोई भी ऐसा फिक्स टाइम नहीं है, क्योंकि डिपेंड करता है कि आप कितना टाइम दे रहे हो, कितना टाइम दे रहे हो सीखने में। ठीक है, हो सकता है कि आपने एक दिन सीखा उसके बाद एक हफ्ते तक गुल, हो सकता है कि आप डेली कंटिन्यू सीख रहे हो।
तो ये डिपेंड करता है कि टाइम कितना दे रहे हो। मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से कि अगर आपने कोई कोर्स लिया है तो कोर्स को कंप्लीट करने में आपको सिक्स मंथ लगेंगे, अगर आप अच्छे से रेगुलर बेस पे कर रहे हो और सारी चीज़ें अच्छे से इंप्लीमेंट कर रहे हो। ओके, जैसे कि मान लो आपने हमारा मास्टर कोर्स लिया, android master course में Enroll किया आपने, तो उस कोर्स को फिनिश करने में आपको सिक्स मंथ लगने चाहिए, ठीक है। ज़्यादा पहले भी नहीं आपको ख़त्म करना है, नहीं तो फिर आप चीज़ों को अच्छी तरीके से एक्सप्लोर नहीं करोगे। तो सिक्स मंथ का टाइम आपको वहाँ देना है। उसके बाद कोर्स कंप्लीट करते ही आप ऐसा नहीं बोल सकते कि आपको सब कुछ आ गया। ये तो आपको समझ लो एक तरीके से निखारा जाता है, आपको चीज़ें बताई जाती है कि चीज़ों को बनाते कैसे हैं। ओके, उसके बाद आपकी एक्चुअल लर्निंग स्टार्ट होगी। जब आप कोर्स कंप्लीट करोगे उसके बाद एक साल का, एक साल का टाइम आपको अपने ऊपर देना है। एक साल तक आपको earning वगैरह के बारे में कुछ भी नहीं सोचना है, आपको केवल क्या करना है, आपको प्रोजेक्ट बनाने हैं। प्रोजेक्ट कैसे बनाएंगे आप, कुछ भी आपके दिमाग में आ रहा है, जैसे कि आप, आपके पास जो भी स्किल है, अभी तक आपने जो भी कोर्स में सीखा, तो कोर्स की स्किल को मद्देनज़र रखते हुए आप सोचिए कि आप कौन सी एप्लीकेशन अभी आप बना सकते हो। आप पहले वो एप्लीकेशन बनाइए, वो एप्लीकेशन में कोई एक आधा नया फीचर ऐड करने की सोचिए कि भाई ये फीचर अभी मुझे मालूम नहीं है, लेकिन ये फीचर कैसे ऐड किया जाता है, उसके लिए आप online सर्च कीजिए, देखिए, ढूंढिए, फिर उसके बाद वो फीचर ऐड कीजिए। इस तरीके से आप अलग-अलग प्रोजेक्ट बनाइए, जिससे कि क्या होगा, आपकी जो लर्निंग लेवल है वो बढ़ेगा, आपने बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाएंगे, इससे आपका पोर्टफोलियो भी रेडी होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, एक साल कम से कम आपको देना चाहिए अपने ऊपर, जहां पर आप अलग-अलग प्रोजेक्ट पे काम कर सको, ठीक है। मेरे हिसाब से डेढ़ साल का टाइम देना चाहिए। डेढ़ साल के टाइम के बाद आप किसी भी job के लिए या फिर फ्रीलांसिंग के लिए या फिर खुद के एप्लीकेशन बना के प्ले स्टोर पर डालने के लिए रेडी हो जाएंगे। इसके बारे में मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, मैंने एक पूरा प्लेलिस्ट बनाया है how to become a successful app developer. वो प्लेलिस्ट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ज़रूर से जाके देखिए। मैं इधर कार्ड पे उसका लिंक दे दूंगा, आप जाइए ज़रूर से देखिए, वो प्लेलिस्ट बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। अगर आपको लगता है वीडियो अच्छा है, यूजफुल है, तो वीडियो को लाइक करो, नहीं तो डिसलाइक कर दो। और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।